दोस्तो अगर आपने चल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजे साथी साथ बगल में आगा बैल आइकन उसको प्रेस कर लिजे वीडियो उसकी नॉट्सिकेशन के लिए और अगर इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक बटन को प्रेस करके लाइक कर लीजे ताकि हर टेक्स से लेटर वीडियो से आपको सबसे पहले मिलती रहे नमस्कार दोस्तों मैं आपका होस्ट आपका गाइड विज्योल बहुत बहुत स्वागत करता हूँ अपने चैनल गाइड फोटेक उज्वल में दोस्तों आप इसे काफी ऐसे लोग होंगे जो की नुई स्मार्टफोन लेने को सोच रहोंगे जिसमें इसकी Realme 3 Pro लोग लेने वाले संख्या लोगों की जादा होने वाली है और अगर आप Realme 3 Pro ले रहे हो तो आपके लिए जीओ की तरफ से काफी अच्छा ओफर है तो ये वीडियो बहुत छोटी से होगी तो इस वीडियो में आप लोगो उस ओफर के बारे में बताऊंगा तो वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर चैनल को सब्सक्राइब जूर्टब से कर लिजेगा तो चली जान लेते हैं जान लाइक है तो वह पर आपको वैसे अगर बेनफिट नेकों एक बात करें, तो आपको गोड़ू से हएवागो खाली अगर जियो की कितने रुपय का benefit मिल ला है तो अगर आप अपना phone खरीदने के बाद SIM लगाते हो पहला जियो का और उसमें रिचार्ज कराते हो 299 का तो वहां पर आपको 1800 रुपय का इस्टेंट यहां पर आपको cashback मिल जाएगा vouchers रूपय आप कह सकते हो coupon के रूप में जिसको आप अपने next recharge में यूज कर पाओगे और जहां तक अभी मैंने realme 3 pro के बारे में काफी मैंने मतलब ढूणने की कोशिश की कि जो vouchers या coupon होंगे वो कितने रुपीस की होंगे तो मुझे जहां तक लग रहा है कि 100 रुपीस के यहां पर आपको मिलने वाले तो जैसे आ आप ने 299 का सिम लगाने के बार रिचार्ज कराया तो 1800 रुपे का वहां पर मिल गया वाउचर की रूप में या coupon की रूप में मिल गया तो अब जब आप next यहां पर रिचार्ज कराओगे 299 का तो वहां से 100 रुपीस माइनस हो जाएगा मतलब आप इस coupon का यूज कर लोगे से तो बाकी अधर्स एप की यहां पर आफर भी आपको मिल जाएंगे तो में जो है वह 18 रुपे का इस्टेंट केंस बैक है जो की तर्फ से मिल जाएगा अगर आप रियल्मी 3 प्रो लेने वाले हो तो आपको अठारा कुछ यहां पर आपको रिचार्ज आप कर पाओगे मत दोस्तों अगर आज की वीडिया आप लोग को पसंद आई हो इसे प्लीज लाइक शेयर चैनल को सब्सक्काइब वीडियो से कलिजगा क्योंकि मैं इस में रुजरान टेक्नोलोजी से रिलेटेड वीडियो से लिका रहता हूं फिलहाल के लिए ते दोस्तों जैहिंद वन्य से मात्रम अपना ख्याल केगा